Ratlam का ये one of the happening place माना जाता है। हम यहाँ थोड़ा आगे तक चल के जाए।
काफ़ी बड़ा गार्डन भी है पीछे की तरफ। अब यहाँ से भैया लाएंगे गन्ने का जूस और वो पियेंगे, उसके बाद आगे की बात होगी।
सोना, सेव और साड़ी, ये तीन चीज़ें Ratlam की फेमस है।
की दुकान है और महाकाल मंदिर में जो त्रिशूल लगा है वो इसी दुकान से लगा हुआ है।
अगर आप Ratlam आते हो तो भुट्टे की कचौरी।
chandni chowk पे आके ज़रूर से खा सकते हैं।
सो गाइस, Ratlam हम लैंड हो चुके थे कल शाम को ही। सो हम Ratlam में आए तो हमने सोचा कि हमारे जान पहचान वाले घर के सदस्य यहाँ पे रुके हुए, तो हम वहीं पे जाके उनसे मिल भी लेंगे। सो ये हमारी काकू है।
हाँ, नमस्कार।
<laughs> तो हम यहाँ पे इनके यहीं पे रुके थे शाम को। अभी ये भी जा रहे हैं अमरावती और हमने सोचा कि चलो आपसे भी मिला लेते हैं।
हाँ,
और ये हमारे काका हैं और मोनो।
हाँ, हाँ, अरे हमें तो हाँ हाँ बिल्कुल।
सो thank you, और अच्छा लगा आपसे मिलके, वापस मिलेंगे। <laughs> सो गाइस, अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं और Ratlam लोकल मार्केट आपको दिखाएंगे। So let's go guys. So अभी हम निकल चुके हैं और अभी हमने लिस्ट ऑफ प्लेसेस बनाए हैं which we are going to explore in Ratlam city, right? And हमें अभी बताया काकू ने कि यहाँ उनके घर के पास से सबसे नियरेस्ट प्लेस है Hanuman Tal. So that is the whole cover with the pond. बहुत बड़ा तालाब है और अभी नया बना है and which is very good place to explore. तो हमने सोचा सुबह सुबह दर्शन भी हो जाएंगे और जगह भी एक्सप्लोर हो जाएगी। तो फिर चलो गाइस चलते हैं हनुमान ताल और दिखाते हैं आपको वो जगह कैसी है। So we have reach Hanuman Tal and it is also known as a Sajjan Tal. So Ratlam का ये one of the happening place माना जाता है और ये ज़्यादा पुराना नहीं है, ये 2010 के आसपास बिल्टअप हुआ था और काफ़ी अच्छी जगह है। शाम के टाइम पे आपको घूमने आना हो और sit down with the pleasant weather, so you can come down if you are nearby place in the Ratlam. So Hanuman Tal is basically Hanuman ji का मंदिर है और यहाँ पे ये आर्टिफिशियल पॉन्ड इन्होंने बनाया है। सो तालाब के किनारे खुली हवा में अच्छा लग रहा है सुबह सुबह की। और मैंने ऐसा सुना है कि यहाँ पे एक पूरा वॉकिंग पाथ बनाया है, so you can see pond के उस तरफ तक आप वॉक करके जा सकते हो। सो काफ़ी सारे लोग यहाँ पे मॉर्निंग वॉक के लिए भी आते हैं और दर्शन के लिए भी आते हैं। So let's see guys.
जी का मंदिर है।
हनुमान जी मंदिर अरिहंत ग्रुप।
तालाब भी अभी बनाया ना कुछ टाइम पहले।
हाँ, 2010 के आसपास बिल्डअप किया है। 160 बीघा ज़मीन में कंस्ट्रक्ट किया है पूरा। और अभी हमने आते हुए देखा कि अभी तक काम चल रहा है, मतलब मंदिर के बिल्डअप के लिए आसपास शायद कंस्ट्रक्शन का काम चला रहे हैं। So it's place good. अभी थोड़ी हल्की सी धूप है, बट I guess शाम के टाइम बहुत अच्छा वेदर रहेगा। मंदिर बहुत सुंदर है। ओह, यहाँ पे कुआं भी है बहुत बड़ा। OMG। इस नीचे जाने का इन्होंने रास्ता भी बनाया है। इतना बड़ा कुआं पहली बार देखा मैंने। ये काफ़ी पुराना लग रहा है ये, है ना? ये पुराना लग रहा है कि इसके पास ही इसलिए शायद मंदिर बनाया है।
मंदिर तो पुराना ही है, तालाब भले नया है।
तालाब बहुत पुराना है, तालाब मंदिर पुराना।
तालाब भी पुराना है।
अच्छा,
अच्छा, अभी 2010 में शायद इसको वो गहरा किया होगा तालाब को।
हाँ,
कभी पढ़ा था हमने कि 2010 में कुछ 32,000 ट्रॉली ऐसा इसमें से मिट्टी निकाल के इसको गहरा किया था।
सुबह का टाइम है और ठंडी ठंडी हवा चल रही है और शांति है। यहाँ पे मंदिर के पास अभी एक अंकल जी मिले थे, उन्होंने बताया कि यहाँ पे एक बहुत लंबी सी पगडंडी है, करीब 1.5 किलोमीटर के करीब है। सो काफ़ी सारे लोग वहाँ वॉक करके जाते तालाब के किनारे। सो देखते हैं वहाँ पे कैसा है। ऐसा फील होता है कि जैसे हम तालाब के किनारे, नदी के किनारे चल रहे हैं और ठंडी ठंडी हवा आ रही है। So we thought we should also explore. So let's see. Dam जैसा कुछ तो दिख रहा है। I guess extra पानी यहाँ से निकलता होगा। गेट है यहाँ पे?
गेट अभी लगवा रहा है, वो ऑर्डर दिया है, तो बन के आएगा उसके बाद लगेगा।
अच्छा, आपको पता है कब लगवाने वाला है?
वो एक्चुअली अभी इसका ऑर्डर दे दिया है, अब जैसे ही गेट बन के जाएगा वो लगवा दिया जाएगा।
हाँ बराबर, ठीक है। तो हमें बता दीजिएगा जब लगे तब, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल, आप बता दें।
हम यहाँ थोड़ा आगे तक चल के जाए। मिस्टर हार्दिक को तो आलस आ रहा है आने का, चलो हम ही चलते हैं।
मैं ना इतना एडवेंचरस एक्टिविटी नहीं करता हूँ।
सीखो, कुछ सीखो हमसे। लोग इतने आलसी हो गए ना कि क्या बताए। थोड़ा एडवेंचर तो होना चाहिए ना, क्या बोलते हो आप? ट्रैवलिंग में अगर एडवेंचर ना हो तो क्या मज़ा उसका। सो यहाँ पे हम डैम के बीचों बीच आ गए हैं। अभी तो बारिश का पानी, अभी बारिश जस्ट शुरू ही हुई तो अभी तो पानी इतना दिख नहीं रहा, बट I guess बारिश के टाइम पे अच्छा ये पूरा रहता होगा फुल, और लोग यहाँ पे आते भी हैं, सुना है। सो बारिश में यहाँ पे, और ये जो दिख रहा है पूरा दूर तक, पूरा वहाँ तक पूरा इन्होंने पगडंडी बनाई है। सो शाम के टाइम पे वॉक करना हो तो मज़ा आ जाए, ठंडी ठंडी हवा। बट मिस्टर हार्दिक बोल रहे इतनी धूप में कौन चलेगा, वो बात भी सही है। अगर थोड़ी ठंडा माहौल होता तो मज़ा आता। तो हम आगे तो नहीं जा रहे, बट यहीं से हम यू टर्न मार रहे हैं।
तो गाइस अभी हम लोग आए हैं Ram Mandir Ratlam में, जो है श्रीमती मिश्री देवी कल्याण केंद्र द्वारा स्थापित एक राम मंदिर जो है वो आए हैं, जो कि ये ब्रिज है, ओवर ब्रिज, इसके जस्ट पहले आता है। और ये जो रास्ता है यहाँ से फिर मंदिर का एंट्री पॉइंट है। ये जो है Ratlam का 500 की है मेरे पास। ये जो है Ratlam का काफ़ी पुराना प्रसिद्ध और सिद्ध मंदिर माना जाता है। काफ़ी सारे लोग अक्सर यहाँ आते हैं। मैं भी जो है कई बार पहले यहाँ आया हुआ हूँ। ये मंदिर परिसर है, भगवान श्री राम का मंदिर है, राम लक्ष्मण और जानकी जी का मंदिर है यहाँ पे। और गुरु जी ये वाला विष्णु भगवान का,
विष्णु भगवान और लक्ष्मी, लक्ष्मी नारायण, इधर कृष्ण भगवान और राधा।
लक्ष्मी माता जी, और ये इस तरफ ओके, तो यहाँ पे राधा कृष्ण जी का है मंदिर और इस तरफ विष्णु भगवान और लक्ष्मी देवी का। प्रार्थना कर लो आप भी, क्या पता लक्ष्मी जी की कृपा हो जाए आपके ऊपर भी। और एक बात मुझे अभी पता चली, गुरुजी ने मुझे बताई है कि जो ये मंदिर है इसके नीचे एक हॉस्पिटल भी है, जो ट्रस्ट है मिश्री देवी के नाम से, जहाँ यहाँ पे एक ट्रस्ट है और उसी से वो ट्रस्ट का एक हॉस्पिटल यहाँ नीचे चलता है और पास में एक स्कूल भी है। तो काफ़ी अच्छी बात है ट्रस्ट के द्वारा जो एक्टिविटीज़ की गई है, सो काफ़ी सराहनीय है और अच्छी है। भगवान श्री राम के चरणों में नतमस्तक। ये विष्णु जी और लक्ष्मी जी का है।
शाम को अच्छा रहता होगा।
तो ये गार्डन और एक पॉन्ड जैसा जो बना हुआ है ये कालिका माता मंदिर के जस्ट सामने ही है। काफ़ी बड़ा गार्डन भी है पीछे की तरफ और पॉन्ड भी है और काफ़ी सारी जगह है। तो अगर आप आओ शाम को यहाँ पे आके थोड़ी देर बैठ भी सकते हैं।
सो अभी हम आ पहुँचेंगे कालका माता मंदिर। So between the in the city market में ही है। सो ये कालका माता का मंदिर है, उसके ऑपोजिट में एक बड़ा सा सुंदर सा में ये तालाब दिखा। यहाँ पे हम थोड़ी देर बैठे भी सही। सो शाम के टाइम पे I guess यहाँ पे अच्छा रहता होगा। और यहाँ पे बहुत सारी मछलियाँ भी हैं। सो बहुत सारे लोग यहाँ पे मछलियों को फीड करते हैं, चारा डाल रहे हैं, अभी भी देख सकते हैं। So it's a good place to sit in the early morning and the evening. So चलो गाइस मंदिर में चलते हैं, माता जी के दर्शन करते हैं। भजन कीर्तन सुबह प्रातः 10 बजे और भोजन प्रसादी 11 बजे। जय माता दी, जय माता दी।
This is the famous Kalika Mata Mandir और यहाँ एक बहुत बड़ा मंदिर है, काफ़ी सारे लोग आते हैं, काफ़ी माना हुआ मंदिर है। और जो मंदिर का ट्रस्ट है उसमें काफ़ी सारे अन्न क्षेत्र तो वहाँ पे है, जिसके अंदर जो लोग जो भी दान करते हैं, दान पुण्य करते हैं, उससे गरीब लोगों के लिए भोजन की व्यवस्था की जाती है और भी सुविधाएं यहाँ पे दी जाती है। ऐसा कुछ यहाँ पे बोर्ड लगे हुए हैं वो मैं देख पा रहा हूँ। जैसे ये अन्न क्षेत्र का है, फिर वहाँ पे एक बोर्ड लगा हुआ है अन्न क्षेत्र का, सेवा मंडल। तो यहाँ पे भगवान का ही एक सेवा मंडल चलता है, मतलब इस क्षेत्र का, जहाँ से ये सारी सेवाएं की जाती हैं। अब हम लोग चलेंगे सिटी में City के मार्केट कुछ एक्सप्लोर करेंगे, वहीं मिलते हैं आपसे। So once again welcome back to the channel guys. फ़िलहाल मैं आ चुका हूँ Ratlam के माणक चौक में। तो आपको मैंने जो दिखाया अभी महालक्ष्मी मंदिर था यहाँ माणक चौक का, और उसके आसपास काफ़ी बड़ा बड़ा और पुराना एक मार्केट है। सो अब हम लोग उसी मार्केट में थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे। We will show you guys कि Ratlam में किस तरह का मार्केट है और क्या क्या है यहाँ पे। यहाँ पे कुछ मिल रहा है यहाँ पे
250 कर दीजिए ना। जाते जाते रास्ते में मुझे दिख गया जामुन, जो बहुत पसंद है मुझे।
जामुन, तो यहाँ पे डॉक्टर राधा लेने वाली है जामुन और जामफल। तो ये जो ओल्ड लाइब्रेरी है, वाचनालय एवं पुस्तकालय, इसके सामने से ही एक रास्ता जा रहा है जिसके अंदर एक मार्केट है। एक मार्केट इस तरफ भी है, बट ये थोड़ा ब्रॉड है और ये थोड़ा नैरो वाला है। तो हम लोग जाएंगे नैरो वाले में ताकि उसके अंदर क्या कर सकें, shooting.
यहाँ पे
So let's go and check this out कि आज हमारे लिए क्या है माणक चौक मार्केट में। तो वैसे तो यहाँ पे दुकानें हैं कुछ कुछ मिसलेनियस आइटम्स की, ठीक है। और ये इस तरफ जो है सब्जी मंडी है, सब्जी मंडी में भी हम लोग चलेंगे लेकिन बाद में, पहले थोड़ा सा ये वाला मार्केट एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो बेसिक छोटी छोटी दुकानें हैं। एक मसाले की शॉप है ये भैया की, लॉरी टाइप, काफ़ी कुछ मसाले हैं यहाँ पे। और ये basic item. Then there is a bag shop, another bag shop, some road side vendors. वाह, ये जो है सूटकेस जो पुराने वाले अटैची बनते थे, लोहे की अटैची वाली दुकान है। यस, मेहंदी वाला जो है डिज़ाइन है यहाँ पे। This is the another shop, miscellaneous items सारे। अभी हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम लोग जाएं इस तरफ या हम लोग जाएं उस तरफ। What do you say doctor Radha? पूछ लेते हैं।
ये तो बंद है ना, तो जाएगा नहीं।
ये तो यहीं से आए हम।
तो यहाँ आगे जाके टर्न ले लीजिए सीधा आगे
अच्छा, और यहाँ पे और कोई बाजार होगा जहाँ पे हम कुछ मिल सकते हैं? ये मानव चौक है।
ये इधर इस तरफ कितना लंबा है माणिक चौक? इस तरफ जो यहीं तक है, और इधर ज़्यादा बाजार है
बस ये आगे तक जा रहा है। कपड़ों का मार्केट आएगा पूरा इधर।
कपड़ों का मार्केट, और वहाँ से भी chandni chowk का रास्ता आ जाएगा, कट जाएगा रास्ता बीच में से।
तो वो
चलिए ठीक है, thank you भैया।
So as per the guidance from lorry वाला भैया, we have decided to go this side. यहाँ पे कपड़े वाला मार्केट जो पूरा आने वाला है, और कपड़े वाले मार्केट में ऐसा सिस्टम है कि बहुत सारी कपड़े की शॉप्स होंगी और उसके पास में जो रास्ता है that will go to Chandni Chowk. तो यहाँ पे कुछ मिठाइयाँ भी बन रही है, पोरवाल मिष्ठान भंडार। तो मिठाई भी हम लोग ट्राई करेंगे, फूड जो है वो भी ट्राई करेंगे Ratlam का, क्योंकि जब आए हैं यहाँ पे तो पूरी तरह से सिटी की हर एक साइड को देखना भी बनता है। तो ये तो कुछ बेसिक शॉप्स ही है मेन रोड की, आगे चल के हमें कुछ मिलने वाला है वो वहीं चल के पता चलेगा। So let's go and check out. रेवड़ी और ऑल चीज़ें जो तिल और स्वीट से बनी हुई है, ये MP में काफ़ी ज़्यादा मिलती है और चलती है। मैंने भी खाई है बचपन में बहुत ज़्यादा, अभी भी खाता हूँ, बट ये तो सिर्फ आपको बता। अलग अलग तरह के कप है भैया के पास। वाह नाइस डिज़ाइनर कप, और बच्चों के लिए डिज़ाइन वाला भी है, पिंक वाला, जिनको पिंक पसंद है।
जी जी।
क्या क्या रेट है भैया इन कप्स की अलग अलग?
ये तो बहुत थोड़ी प्राइस है, ज़्यादा नहीं है, कम से कम
ज़्यादा नहीं है। अच्छा, मतलब ये छः नंग के कितने?
ये 60 रुपये के 6 हैं।
60 रुपये के 6 नंग।
कोई आता है तो 50 में भी दे देते हैं।
ये 50 का है। अच्छा, तो काफ़ी रीजनेबल रेट में कप्स अवेलेबल है यहाँ पे भैया के पास में।
जी।
जो लॉरी लेके घूम रहे थे उन्होंने इशारा किया मेरी तरफ, कप दिखाया उन्होंने, तो मैं सोचा कि वो भी शूट करके दिखा लेना चाहिए। ठीक है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट शॉप मुझे यहाँ मिल गई है, जोधपुर मार्केट ब्लॉग में भी हमें मिल गई थी। भैया 2 ग्लास मस्त ठंडा गन्ने का जूस पिला दीजिए। तो अब यहाँ से भैया लाएंगे गन्ने का जूस और वो पियेंगे, उसके बाद आगे की बात होगी।
काफ़ी सारे मैन्युफैक्चर की खुद की दुकान है जो होलसेल में वो लोग बनाते हैं। और ऐसा मैंने पहली बार देखा है कि त्रिशूल का और मंदिर का कंस्ट्रक्शन का यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे ऐसी बहुत सारी दुकानें हैं जो पहली बार मैंने देखी है। तो it's very interesting we can say.
और ये पतंग का भी बनाया है इन्होंने, ये धागा धागा वो लगाने का।
पता? ओ हाँ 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 हाँ, चक्री,
अरे तो दो लपेटने का। चक्री चक्री मैं आपको अच्छी जगह बता रहा हूँ।
ये भैया कुछ दिखा रहे हैं अपने को, कुछ
हाँ
बड़े आयुक्त की चीज़ें बनवाते हैं।
कोई ऐसी चीज़ बताने ले चल रहे हैं, तो अभी अपने भैया के साथ चलेंगे।
अच्छा। सो यहाँ पे ये जो बाजार काफी सारे चांदनी चौक, मानिक चौक सब पास पास में ही है ना?
जी हाँ, ये आगे जाएंगे ना अपन तो आगे जाएंगे तो राइट में टर्न लेंगे तो chandni chowk आता है।
हाँ।
ये पूरा सराफा मार्केट है।
तो चांदनी चौक में बेसिकली क्या चीज़ें ज़्यादा मिलती है?
सराफा मार्केट है Ratlam का, जो सोना रहता है फेमस रहता है गोल्ड पूरा वो।
ज्वेलरी, हाँ।
और इसके बाद यहाँ पे मावा हमारे यहाँ का Ratlam का, और Ratlam की सेव, और Ratlam में साड़ी है, इसको मिनी सूरत भी कहते हैं, मिनी सूरत जी।
अच्छा, ओके। हाँ, क्या कहते हैं? मिनी सूरत। ओ ये साड़ियों का पूरा।
साड़ियों को यहाँ जाएंगे आप, यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा पूरा मार्केट और वालों का वास्ता, उधर की साइड में होलसेलर सारी दुकान है यहाँ पे।
हाँ हाँ। अच्छा।
और Ratlam का कहते हैं फ़ोन सोना, सेव, और सोना, सेव और साड़ी और बर्तन, ये फेमस है।
सोना, सेव, साड़ी। अच्छा वाह, सोना, सेव और साड़ी, ये तीन चीज़ें Ratlam की फेमस है। तो अगर आप Ratlam आते हो तो ये तीन चीज़ एक्सप्लोर करना मत भूलिएगा, क्योंकि अभी तक लोगों को यही पता था कि रतलामी सेव ही फेमस है।
और ये जो रिक्शा आ रहा है ये भी फेमस है Ratlam का बहुत।
<laughs>
हाँ, ये टेम्पो है, ये ओल्ड मॉडल।
ये ओल्ड मॉडल वाला टेम्पो है जो कि बहुत सालों से यहाँ पे चल रहा है। अभी तो ऑलमोस्ट ये सारे गायब हो गए, बट अभी भी कुछ कुछ बचे और इसमें पहले बैठ के जाते थे।
मैंने तो पहली बार देखा है।
तो चलो फिर अब आपको दिखाते हैं ढलाई।
हाँ
यहाँ पे अपन ने लगाया ये उज्जैन महाकाल मंदिर पे,
हाँ,
अच्छा,
अच्छा, हाँ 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 हाँ, अच्छा,
ये भेरूलाल जी जगन्नाथ जी कचहरी की दुकान है ये।
भेरूलाल जी की दुकान है और महाकाल मंदिर में जो त्रिशूल लगा है वो इसी दुकान से लगा हुआ है।
हाँ,
इसका ये न्यूज़पेपर में भी पूरा आया था और केदारनाथ में भी यहीं से लगा है।
हाँ,
तो बहुत अच्छी जगह हम लोग आ गए हैं।
बद्रीनाथ में भी लगाया, बद्रीनाथ के ऊपर श्रद्धा रोमणी वहाँ पे भी लगाया
अच्छा, हाँ, अच्छा।
श्रद्धा रोमणी।
तो ये सब अलग अलग।
सो ये सब यहीं पे बना हुआ है।
ये सब यहीं के मैन्युफैक्चरिंग है ये खुद।
हाँ, सो हमने भुट्टे की कचौरी खा ली है
Yes, and it was quite spicy and tasty.
and Tasty. <laughs> सो अगर आप Ratlam आते हो तो भुट्टे की कचौरी।
Yes, Chandni Chowk पे आके ज़रूर से खा सकते हैं।
यस।
पूरा ले ले दुकान का।
सो गर्मी में हमने मस्त ठंडी कुल्फी का मज़ा ले लिया है भैया के वहाँ, राज रंग मटका कुल्फी।
राज रंग मटका कुल्फी,
सो अगर आप यहाँ पे chandni chowk सराफा,
Ratlam chandni chowk में आते हैं तो ज़रूर से यहाँ पे आइए और मटका कुल्फी खाइए।
यस यस,
बहुत ही टेस्टी और वेराइटी वाली मटका कुल्फी मिल जाएगी भैया के पास।
हाँ, यस, और बहुत सारी वैरायटी है यहाँ पे। हमने इसमें से एक दो ट्राई की है, you must try. Okay, thank you भैया।